यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग केपी कंपनी के स्क्रू इंस्टॉल किए जा रहे हैं और यहाँ पे पानी की निकासी के लिए पीवीसी पाइप का इस्तेमाल किया जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग टाटा ब्लू स्कोप स्टील कंपनी की तरफ से जो प्रोडक्ट निकाला गया है स्मार्ट स्पैन, जिसको हम परलिन के रूप में इस्तेमाल कर रहे हैं, तो यहाँ पे इंस्टॉल किया गया है। और ये colom देख सकते हैं नौ इंच बाई बारह इंच के लगाए गए हैं, बहुत ही बढ़िया काम। और जो टाई बीम लगाया गया है चारों तरफ को, यहाँ पे एंगल के पीस रखे गए थे पाँच पाँच फीट के गैप के ऊपर, ताकि हमारी रूफ का बेस जो है वो मजबूत हो सके। sheet जो लगाई जा रही है वो टाटा कंपनी की लगाई जा रही है, zero point four seven M M thickness के साथ, पर्ल ग्रीन कलर है इसका। और लाइनर sheet जो इस्तेमाल की जा रही है वो एशियन वाइट कलर की है। तो दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल के ऊपर एक और नई वीडियो में। आज मैं आपको बताने वाला हूं जो हम घर के ऊपर टीन सेट का काम करवाते हैं सेफ्टी के लिए, तो उसके लिए हमें किन किन बातों का ध्यान रखना है ताकि हमारी जो रूफ है वो मजबूत हो और लंबे समय तक अच्छी चले, उसे जंग ना लगे, ख़राब ना हो। तो बहुत सारी इम्पोर्टेंट बातें हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। मेरा नाम है अमन और मैं हूं हिमाचल प्रदेश के ज़िला हमीरपुर से। और यहाँ पे सबसे पहले बात की जाती है, जब हम सेफ्टी के लिए, घर की सेफ्टी के लिए रूफ का इस्तेमाल करते हैं तो हमें लोहे के colom की जगह आरसीसी colom लगाने हैं। जैसे कि आप वीडियो में यहाँ देख सकते हैं, ये नौ इंच बाई बारह इंच के colom लगाए गए हैं। तो इनको लगाने से ये फ़ायदा होगा कि हमारी रूफ का जो बेस है वो मजबूत हो जाएगा। हवा के प्रेशर से जो विंड प्रेशर आता है उससे हमारी जो रूफ है वो हिलेगी नहीं। जैसे हम लोहे के piller लगाते हैं तो वो हवा के प्रेशर से हिलते रहते हैं, तो वो मजबूत काम नहीं होता है। जब भी आप घर के ऊपर सेफ्टी के लिए रूफ का इस्तेमाल करें, लगाने का प्लान बनाएं, तो आरसीसी colom बेस्ट ऑप्शन है इसके लिए। आरसीसी colom लगाने के बाद आप लोगों ने टाई बीम लगाना है चारों तरफ को, ताकि आपकी जो रूफ है उसके जितने भी colom हैं सारे एक जगह मजबूत हो जाएं। और ऊपर की तरफ को देख सकते हैं कई कई जगह पे स्टील बार जो है वो बाहर को निकले हुए हैं। तो आपने ऐसे करना है, पाँच पाँच फीट के ऊपर आपने एंगल के बहरे बना के उस आरसीसी में डाल देने हैं, जिससे ये होगा कि हमारी जो पकड़ होगी, welding होगी, वो प्रॉपर तरीके से चारों तरफ हो जाएगी। इसके बाद बात आती है मटेरियल की। यहाँ पे मटेरियल जितना भी यूज़ किया गया है कंपनी का किया गया है। अपोलो कंपनी की गैल्वेनाइज्ड पाइप का इस्तेमाल यहाँ पे ट्रेस वर्क के लिए किया गया है। और जो हम लोगों ने परलिन लगाई है ये टाटा कंपनी की स्मार्ट स्पैन यूज़ किए गए हैं। तो ये स्मार्ट स्पैन जो होता है इसे welding नहीं की जाती है, ना ही इसे पेंट करना पड़ता है, क्योंकि ये A Z one fifty material होता है। तो देख सकते हैं यहाँ पे सारा मटेरियल जो यूज़ किया गया है वो कंपनीज का किया गया है। और sheet जो यूज़ की जा रही है एक ही साइज़ यूज़ किया जा रहा है यहाँ पे सारा। तो देख सकते हैं यहाँ पे करीबन 12 फीट लंबाई और साढ़े तीन फीट चौड़ाई की सीटें इस्तेमाल की जा रही हैं। तो 57 सीट हमारी इंस्टॉल की जा रही है यहाँ पे। तो दोस्तों यहाँ पे जितने भी स्क्रू लगाए जा रहे हैं, हम लोग अच्छी कंपनी के स्क्रू लगा रहे हैं यहाँ पे। मैं आपको बता दूँ, केपी कंपनी के स्क्रू हैं जो हम यूज़ कर रहे हैं। जब भी आप तीन सेट इंस्टॉल करें तो उसके लिए स्क्रू जो लगाने हैं आपने, कलर कोटर लगाने हैं, जिस कलर की आपकी सीट है उसी कलर के स्क्रू भी लगाने हैं। तो दोस्तों अब बात आती है यहाँ पे लाइनर सीट की, जो हम सीलिंग कर रहे हैं यहाँ पे आउटर लाइन की, ये देख सकते हैं आप लोग छज्जे की जो सीलिंग की जा रही है, ये टाटा कंपनी की लाइनर सीट है। आठ फीट लंबाई, चार फीट चौड़ाई, बत्तीस स्क्वायर फुट की एक सीट आती है। और इसके प्राइस की बात की जाए तो तेरह सौ पचास रुपये एक पाइप का प्राइस, सीट का प्राइस है। और ये देखिए rain water gutter PVC pipe चार इंच की छः किलो प्रेशर में इसकी कटिंग कर दी गई है दो दो इंच की। अब हम इसे सीट के साथ इंस्टॉल करेंगे ताकि ड्रेनिंग सिस्टम जो है वो एक जगह हो जाए। तो छत का जितना भी पानी है वो हम अलग अलग जगह पे निकास करेंगे, निकालेंगे मतलब। तो यहाँ पे कंपनी ने बारकोड स्कैनर भी दिया हुआ है, इसके ऊपर देख सकते हैं। इसके द्वारा आप स्कैन करके प्रोडक्ट की फुली डिटेल इन्फॉर्मेशन निकाल सकते हैं, जिससे ये होगा कि आपका जो मटेरियल है उससे आपको पता चल जाएगा ये कि ये डुप्लीकेट है या ओरिजिनल है। तो देखिए यहाँ पे जितना भी हमारा वर्क है मैंने आपको फुली डिटेल इन्फॉर्मेशन दे दी है। वीडियो में नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी जरूर दबाएँ ताकि आपको आने वाले दिनों में हमारे काम की वीडियोस की नोटिफिकेशन जो है वो मिलती रहे। तो यहाँ पे एक चिमनी भी थी, इसे भी हमने कवर कर दिया है। तो चिमनी जो थी पहले ये स्लैब रखा गया था, बाद में हम लोगों ने इसे अच्छे तरीके से बना दिया है ताकि जो धुआं है वो बाहर को चला जाए। तो वीडियो कैसा लगा आपको, वीडियो में दी गई जानकारी से अगर आप लोग संतुष्ट हुए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर दबाएं, प्यारा सा कमेंट करें कहां से आप हमारा यह वीडियो देख रहे हैं। और अगर आपके स्टील बार या नीचे से जो colom आते हैं वो नहीं निकले हों तो आप इसे ग्रोट करके जो सरिये होते हैं, स्टील बार होते हैं लेंटर के, उसके साथ ज्वाइंट कर सकते हैं, तब आपका आरसीसी का colom खड़ा कर सकते हैं। सबसे बेस्ट ऑप्शन है आरसीसी colom. लोहे के colom के ऊपर रूफ नहीं लगानी चाहिए और जिससे हमारी रूफ का बेस जो है वो मजबूत नहीं होता है। और ये देखिए आरसीसी के colom जो होते हैं बाद में आप कंस्ट्रक्शन वर्क भी कर सकते हैं, बेस्ट ऑप्शन है। तो वीडियो में दी गई जानकारी अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर दबाएं। जय हिंद, जय हिमाचल, जय भारत। मिलते हैं आपके साथ बहुत ही जल्द एक और नई वीडियो में। जय माता दी।